पढ़ना लिखना आसान नहीं होता, बिना पढ़े कोई महान नहीं होता। अरे घिसनी पड़ती है कलम कॉपी को बार बार, विद्यार्थियों के जीवन में कॉपी किताब के सिवा कोई स्थान नहीं होता। नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने चैनल basic knowledge में। दोस्तों आज का वीडियो काफी स्पेशल आप सभी के लिए। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आज हम लोग देखने वाले हैं आप लोग का पूरा मैथ का फॉर्मूला, पूरा जितने सारे चैप्टर्स है सभी का एक वीडियो में सारा फॉर्मूला आपको मिल जाएगा और साथ में समझा भी देंगे। ये रिवीजन का बेस्ट तरीका है, सारा फॉर्मूला एक साथ आपको मिल जाएगा और इसका pdf हमारे Topper Bano ऐप पर आप लोगों को मिल जाएगा। दोस्तों चलिए शुरू करें इस वीडियो को, देखते हैं क्या क्या इसमें है, क्या क्या फॉर्मूला लाया है। वन शॉट रिवीजन वीडियो है, आपका सारा फॉर्मूला इसको याद नहीं याद कर लो देख के, या फिर रिवीजन कर सकते हो। चलो देखते हैं फॉर्मूला को, ठीक है। चैनल पर पहली बार दोस्तों Subscribe कर देना और एक काम प्लीज करना दोस्तों, बार बार बोलता हूँ, आपके जितने सारे दोस्त हैं उनको शेयर जरूर कर देना ताकि सभी विद्यार्थी पढ़े और आगे बढ़े। जी हाँ, चलिए देखते हैं फॉर्मूलोज को। तो दोस्तों सबसे पहला चैप्टर हम लोग का एक नंबर, ठीक है। उस चैप्टर में आप लोगों को सिर्फ इतना याद रखना है, एक यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका होती है, ठीक है। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका डायरेक्ट आ सकता है एग्जाम में कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका क्या होती है ऑब्जेक्टिव में, तो आपको लिखना होगा A equal to B Q plus R. क्या होता है दोस्तों, A equal to B Q plus R, ये चीज आपको याद रखना है। अगर एग्जाम में आ गया तो इसको आप टिक करना होगा, इसको ये फॉर्म को याद रखिए, क्या होता है A equal to B Q plus R, ठीक है। और दोस्तों इसमें और एक फॉर्मूला होता है याद रखना, क्या होता है एलसीएम। अभी सारा फॉर्मूला लिखा हुआ है, खाली इसी चैप्टर में लिख दे रहा हूँ, एलसीएम इंटू एचसीएफ, ठीक है, एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर दोनों संख्याओं का गुणनफल, बराबर दोनों संख्याओं, ठीक है, दोनों संख्याओं का, दोनों संख्याओं का गुणनफल क्या होता है, दोनों संख्याओं का गुणनफल याद रखना। या फिर इसका उल्टा सेम लिख सकता हूं कि दोनों संख्याओं का गुणनफल बराबर एचसीएफ इंटू एलसीएम, बस इतना याद रखना, इससे सवाल रहेगा। आप लोग जो सवाल कराऊंगा तो और साफ साफ हो जाए। चलिए नेक्स्ट चैप्टर में हम चलते हैं। अगला चैप्टर में क्या है देख लीजिए। देखिए ये थ्री चैप्टर का है और इससे बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सवाल आएंगे, मतलब इससे करीब चार से पांच नंबर के सिर्फ इसी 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 फॉर्मूले से पूछ जाएंगे। क्या देखो फॉर्मूला ये होता है दोस्तों, ये चैप्टर में आप लोग को पढ़ा चुका हूं, आप लोग देख लीजिए, उसमें और अच्छा समझ आएगा। अगर A one by A two equal not equal to B one by B two होता है तो रेखाएं कैसी होती है, प्रतिच्छेदी होती है और केवल एक हल होता है, यानी कि अद्वितीय हल होता है। समझ गए sir, A one by two क्या है, बी वन बाई टू क्या है, ये फॉर्मूला है। ये चैप्टर में डिटेल में वीडियो बनाया हूँ, आप लोग देख लेना, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा चैप्टर थ्री का। ओके, प्रतिच्छेद करती हुई रेखाएं होती है केवल एक रेखाएं, कब, जब A one by A two not equal to B one by B two हो जाए, ठीक है। एक ऐसा आप समझ लो ना, दो समीकरण होता है, A one X plus B one Y, ठीक है, और plus C one equal to zero, ये एक पहला हो गया। दूसरा होता है A two X plus B two Y और प्लस सी टू, ये होता है दूसरा समीकरण। जब A one by A two equal to क्या, not equal to B one by B two, जब ए वन बाई ए टू इसको इसको भाग दोगे और इसको इसको भाग दोगे, जब ये वाला और ये वाला बराबर नहीं होगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, रेखाएं प्रतिच्छेद करेगी और केवल एक हल होगा। जब तीनों बराबर हो जाए, यानी कि A one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two हो जाए, तो रेखाएं क्या हो जाएगी, संपाती हो जाएगी। संपाती मतलब क्या होता है दोस्तों, एक रेखा है उसके ऊपर ही दूसरा रेखा हो जाएगी इस प्रकार से, तो उसे बोलते हैं संपाती। और इसमें क्या, हर एक बिंदु पे देखो हल मिलेगा, हर एक बिंदु पे, इसमें क्या होता है, बहुत सारा हल होगा, बहुत सारा मतलब बहुत सारा, अपरिमित रूप से अनेक हल होगा। और पहले वाला क्या था, प्रतिच्छेदी था ना, तो प्रतिच्छेद होगा, एक रेखा ऐसे जाएगा, एक रेखा ऐसे जाएगा, प्रतिच्छेद करेगा तो सिर्फ एक ही बिंदु पे मिल रहा है ना, इसलिए यहाँ पर एक हल होता है, केवल एक हल यानी कि अद्वितीय हल। और संपाती दूसरा वाला जो है सब बराबर है, A one by two, B one by two, C one by C two सब बराबर है, तो संपाती मतलब एक रेखा के ऊपर दूसरा रेखा तो हर जगह पे मिल रहा है, तो हर जगह पे इसका वैल्यू निकलेगा, बहुत सारा वैल्यू निकलेगा। अब तीसरा है दोस्तों क्या कि A one by A two equal to B one by B two not equal to C one by C two. जब ऐसा कंडीशन होता है मेरे भाई तो याद रखना ये होती है समांतर रेखाएं। कैसे रेखाएं? समांतर। समांतर रेखाएं ऐसी होती है, ऐसे जाएगी ऐसे जाएगी, मतलब कभी भी एक दूसरे से मिलेगी नहीं। ट्रेन में चढ़े हो, ट्रेन का पटरी देखे हो ना, वही समांतर रेखा, मतलब दोनों के बीच में हमेशा दूरी समान रहती है, कोई हल नहीं होता इसका भाई साहब, कहीं मिल ही नहीं रहा ये दोनों, तो हल कहाँ से होगा। तो बस ये तीन चीज याद रखना, ठीक है, आपका इस चैप्टर में एक भी नंबर नहीं कटेगा। अगला सवाल देखो, द्विघात बहुपद चैप्टर से है दोस्तों। कोई भी द्विघात बहुपद जो होता है ना, वो होता है X square plus B X plus C के रूप का होता है द्विघात बहुपद। देखिए सर, द्विघात बहुपद और द्विघात समीकरण में क्या अंतर है? बस इतना सा अंतर है, जीरो का अंतर है। सर जीरो का अंतर है, जी हाँ। द्विघात बहुपद हो गया A X square plus B X और प्लस सी द्विघात बहुपद हो गया, ठीक है। वहीं अगर द्विघात समीकरण बोले तो बराबर अगर जीरो दे दिए तो ये हो गया द्विघात समीकरण, जीरो हटा दो हो गया द्विघात बहुपद, समझ गए। तो द्विघात बहुपद होता है इस रूप का, X square plus B X plus C के रूप का। इसमें दोस्तों शून्यक होता है, शून्यक पता है क्या होता है? एक्स का वैल्यू। जब आप लोग कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन यानी द्विघात समीकरण, जैसे मान लो five X square plus six X plus two, इसको जब सॉल्व करते हो ना तो आपका एक्स का दो को वैल्यू निकलता है, एक्स का दो को वैल्यू निकलता है, निकलता है ना। तो उन्हीं एक्स का जो वैल्यू होता है, एक्स का जो मान होता है, उन्हीं को तो बोलते हैं मेरे भाई शून्यक। एक को बोल देते हैं अल्फा, दूसरा का बोल देते हैं बीटा, जैसे आपका भी अपना नाम होगा ना, रमेश, श्रुति, ठीक है, या फिर अमन, कुछ भी नाम होगा, ठीक है, प्रीति। तो ये क्या हो जाएगा, दो शून्यक का नाम है अल्फा और बीटा, ये अल्फा और बीटा है। शून्यकों का योग, अब देखो हमको शून्यों का योग निकालने बोल देगा अभी, तो शून्यकों का योग मतलब दोनों को जोड़ देंगे, अल्फा और बीटा को, तो अल्फा प्लस बीटा हो गया। और योग का फॉर्मूला क्या होता है, माइनस बी बटा ए, याद रखना, शून्यकों का योग होता है माइनस बी बटा ए। अब सर ए बी क्या है, तो ये देखो यहाँ जो रहेगा उसको ए बोलेंगे, अरे रोकना काहे तो डिस्टर्ब करता बच्चा को, ये देखो यहाँ जो होता है ए बोलेंगे, यहाँ जो होता है उसको बी बोलेंगे, और यहाँ जो होता है सी बोलेंगे। यहाँ पर कोई संख्या रहेगा एक दो तीन चार पाँच छः हज़ार कुछ भी रह सकता है। तो बस अल्फा प्लस बीटा क्या होगा, माइनस बी बाई ए। ये चैप्टर पढ़ाया पढ़ाऊंगा आप लोग देख लेना। शून्य को गुणनफल क्या होता है, alpha into beta equal to C बटा ए, ठीक है। क्या होता है, alpha into beta equal to C by A. C क्या है आपको दिखा दिया, ए बी सी क्या है, समझ गया है। अब दोस्तों कभी कभी होता है ना, आपको दे देगा कि शून्यकों का योग तथा गुणनफल क्रमशः इतना और इतना दिया हुआ है, तो आप द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए। तब आप लोग बस इतना लिखना, माना हुआ द्विघात, ये द्विघात बहुपद वाला है, ठीक है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो बस आप लोग इतना लिखना, द्विघात समीकरण तब लिखना क्या हो जाए, X square minus alpha plus beta into X और प्लस अल्फा इंटू बीटा बराबर में जीरो। ये द्विघात समीकरण हो गया। क्या हो गया हमारा समीकरण। समीकरण क्यों लिखते हैं, क्योंकि दोस्तों इधर कुछ बटा में रहेगा ना तो उधर जाकर जीरो हो जाएगा, तो हमारा समीकरण मतलब बहुपद ठीक ठाक आ जाएगा, इसलिए सब में बराबर जीरो देना। बस इतना आप लिख देना है, ठीक है। और जो वैल्यू दिया है शून्य का योग जहां दिया है वहां पर बैठा देना है, और जो शून्य का गुणनफल दिया है यहाँ पर बैठा देना, बस आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। आप लोग जब सवाल कराऊंगा तो देख लेना, बहुत आसान है। और ये जो वैल्यू आएगा ना इधर वाला, यहाँ से लेकर यहाँ तक, यही होता है हम लोग का द्विघात बहुपद, समझो।
तो चलो बढ़ते हैं चैप्टर फाइव यानी समांतर श्रेणी में इंटर करते हैं। तो हमारे ट्रेन समांतर श्रेणी में इंटर कर चुके हैं, जल्दी से देखिए दोस्तों। इसमें होता है ना प्रथम पद, सार्व अंतर। तो प्रथम पद क्या होता है, जो ए होता है, मतलब जो पहला, जैसे दो कॉमा पाँच कॉमा सात कॉमा नौ, ये इस प्रकार से समांतर श्रेणी होती है, ठीक। तो जो पहला वाला है ना उसको बोलते हैं प्रथम पद। क्या बोलते हैं? प्रथम पद। उसको ए बोलो या फिर ए वन बोलो, बात बराबर है, उसको बोलते हैं प्रथम पद। देखो इस रूप में होगा A one comma A two comma A three comma A four comma dash A N, मतलब कोई भी संख्या इसमें होगा दो चार छः आठ दस कुछ भी हो सकता है। हाँ, लेकिन अगर समांतर श्रेणी में होगा ना दोस्तों तो सुन लो सुन लो सुन लो, ए टू और ए वन का अंतर समान होगा, ए थ्री और ए टू का अंतर समान होगा, ए फोर और ए थ्री का अंतर समान होगा। मतलब दो पदों का अंतर जब समान होता है तो उसे बोलते हैं सार्व अंतर, या तो उसी को निकालते हैं। सार्व अंतर को कैसे निकालते हैं, यहाँ सार्व होगा, ठीक है, कट गया थोड़ा सा देख लेना, ये सार्व होगा, सार्व अंतर, ठीक। तो सार्व अंतर का फॉर्मूला होता है डी बराबर क्या, A two minus A one, मतलब दूसरा पद से पहला पद माइनस कर दो, या फिर A three minus A two कर दो, या फिर A four minus A three कर दो, बात बराबर है, समझ रहे हो। अब निकालते हैं अंतिम पद। तो अंतिम पद का दोस्तों फॉर्मूला होता है A N equal to A plus N minus one into D, ये हमारा अंतिम पद का फॉर्मूला हो जाता है। जहां दोस्तों ए एन मतलब होता है अंतिम पद, ए बराबर होता है प्रथम पद, एन बराबर होता है पदों की संख्या, और जो डी है ना, डी, डी होता है दोस्तों सार्व अंतर। क्या होता है ये सार्व अंतर, यहाँ पर हम निकाल दिए इसलिए नहीं लिखे हैं, ठीक है, सार्व अंतर याद रखना, समझ गए, कोई दिक्कत नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। पदों का योग। अब दोस्तों पदों का संख्या हो गया अंतिम पदों, पदों का योग मतलब जितना सारा पद होगा, जैसे दो चार छह आठ, जितना सारा जाएगा सभी का योग कितना होगा, तो उसका फॉर्मूला होता है N by two into two A plus N minus one into D. जहां एस एन क्या होता है, एस एन मतलब होता है पदों का योग। एस एन का दोस्तों और एक छोटा सा फॉर्मूला होता है बच्चा उसका, N by two into A plus A N, ये होता है, ठीक है। तो दोनों फॉर्मूला याद रखना, कब कौन सा लगेगा आगे हम बताएंगे। वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल जो चैप्टर ट्वेल्व है दोस्तों, पिछले बार चैप्टर नहीं था, इस बार है, तो आपको देखो अब क्यों आ गया, क्योंकि ये आपका आ गया पाँच, पाँच के बाद आपको और छः सात आठ नौ का अलग वीडियो मिलेगा, अभी अलग वीडियो नहीं, इसी वीडियो में इसके बाद देखेंगे। लेकिन अभी दोस्तों उससे पहले वाला फॉर्मूला देख लीजिए, क्योंकि ये सब चैप्टर जो अभी लिखा हूँ ये पिछले साल रिड्यूस थे, लेकिन इस साल ऐड हो गया है, ठीक है। तो ये हो गया वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, ये देखो ये वृत्त हो गया, यहाँ पर जो ऐसे करता है नहीं हो गया त्रिज्यखंड, क्या हो गया, और ये थीटा होता है, क्या होता है थीटा। तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होता है थीटा बाई तीन सौ साठ इंटू पाई स्क्वायर। और चाप की लंबाई, चाप कौन वाला, ये वाला तो चाप होता है, यहाँ से यहाँ तक जो है ना चाप, ये इसको चाप बोलेंगे, ये वाला यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो चाप की लंबाई क्या होता है, थीटा बाई तीन सौ साठ इंटू टू पाई are, ये होता है चाप की लंबाई। अब दोस्तों करेंगे वृत्तखंड का क्षेत्रफल। वृत्तखंड कौन वाला होता है, देखो ये दिख रहा है यहाँ पर घेर जो कलर किया हुआ है ये वाला, नीचे में थोड़ा सा है ना वृत्तखंड, यही वृत्तखंड है। सर ऐसा होता है क्या? जी हाँ, वृत्तखंड ऐसा ही होता है। ये वाला मान लो क्या है, वृत्तखंड है। तो वृत्तखंड के क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, पूरा त्रिज्याखंड में से, ये पूरा त्रिज्याखंड में से अगर इस त्रिभुज को घटा दे, जी हाँ इस त्रिभुज को घटा दे तो वृत्तखंड का निकल जाएगा, बिल्कुल निकल जाएगा। तो ये किया त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल थीटा बाई तीन सौ साठ इंटू पाई स्क्वायर, त्रिभुज का होता है R by R square by two sine theta, हो गया काम, समझ गए, ये हो गया, इतना ही है इस चैप्टर में और ज़्यादा फॉर्मूलेज नहीं है।
नेक्स्ट अब चैप्टर थ्री में तो थर्टीन में दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण, very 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 important. समझ गए सर, इतना इंपॉर्टेंट? जी हाँ, इस चैप्टर से एक पांच नंबर का सवाल थोड़ा सा मेहनत करके आप लोग मिल जाएगा, और ये पिछले बार रिड्यूस था। तो छिन्नक, आप लोग को भी कुल्फी खा, कुल्फी तो शंकु हो गया ना, पानी पिए हो गिलास में? हाँ सर गिलास में ही तो पानी पीते हैं। तो जो गिलास है ना दोस्त, वही आपका छिन्नक है। ये देखो, ये हो गया छिन्नक, ये क्या हो गया, ये भी है छिन्नक, समझ रहे हो। छिन्नक में दोस्तों ये हो गया उसकी ऊंचाई, समझ गए, ये क्या हो गया, ये हो गया उसकी ऊंचाई, ये हो गया उसके तिर्यक ऊंचाई, ये हो गया आर वन और ये हो गया are to, दो त्रिज्या है। तो छिन्नक का वक्र पृष्ठफल होता है दोस्तों, वक्र मतलब क्या, साइड साइड का, जो चारों तरफ का होगा इस तरह का वक्र। वक्र पृष्ठफल pi R one plus R two into L, ये होता है छिन्नक का वक्र पृष्ठफल, pi R one into R two plus L. अच्छा छिन्नक का कुल क्या हो जाता है, छिन्नक का कुल में क्या हो जाएगा, छिन्नक नहीं छिन्नक, छिन्नक कुल में ये नीचे वाला और ये ऊपर वाला कौन आकार का है, वृत्ताकार का है, तो ये भी जुड़ जाएगा, ठीक है। ये जो नीचे आकार का है वृत्ताकार, ये जो ऊपर आया है वृत्ताकार, ये भी जुड़ जाएगा। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, कौन आकार का, वृत्ताकार। तो नीचे वाला का त्रिज्या आर वन है तो पाई आर वन का स्क्वायर हो जाएगा, ऊपर वाला का are to है तो पाई are to का स्क्वायर हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा? तो pi R one plus R two into L, pi R one plus R two into L, ये तो आपका वक्र हो गया, और नीचे वाला और ऊपर वाला जोड़ दो, नीचे वाला पाई आर स्क्वायर, ऊपर वाला पाई are to का स्क्वायर, पाई आर वन का स्क्वायर, पाई are to का स्क्वायर, बस कॉमन लेना है तो कुछ ले लो, pi R into R one plus R two into L हो जाएगा जो है, और यहाँ पाई कॉमन ले लो तो पाई का one R one plus R two का whole square, sorry R one का स्क्वायर प्लस are to का स्क्वायर, ये आप लोग का हो गया छिन्नक कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। सर एल कहाँ से होगा, आगे बता रहे हैं। छिन्नक का आयतन होता है सबसे आसान one by three pi H into R one का स्क्वायर प्लस are to का square plus R one into R two. और दोस्तों कभी कभी ऐसा होता है ना, बोल दिया छिन्नक की ऊंचाई दिया हुआ है, छिन्नक का दोनों त्रिज्या दिया हुआ है, आर वन दिया हुआ है, are to दिया हुआ है, तो आपको एल निकालने बोलेगा, यानी तिर्यक ऊंचाई निकालने बोलेगा। तो याद रखो तिर्यक ऊंचाई का फॉर्मूला होता है अंडर रूट एच का square plus R one minus R two का होल स्क्वायर, याद रखना। अब दोस्तों बढ़ेंगे त्रिकोणमिति हम लोग, क्योंकि त्रिकोणमिति भी पिछले बार रिड्यूस था, तो त्रिकोणमिति देख लीजिए क्या है। त्रिकोणमिति में दोस्तों यहाँ पर आगे और कुछ फॉर्मूला है, क्योंकि ये वाला चैप्टर जो 8.4 है, ठीक है, ये 8.4 का फॉर्मूला है, वो रिड्यूस था पिछली बार नहीं था, इसलिए मैं यहाँ पर साइड में ऐड किया हूँ, ठीक है। और अगली बार का सिलेबस अलग से आप लोगों को दिखा रहा हूँ अभी, ठीक। अभी जितना आप लोग पढ़ रहा हूँ सारा आप लोग एग्जाम में आएगा, सारा फॉर्मूला आप लोग के लिए है, ये बस समझ लीजिए, बाकी और टेंशन कुछ मत लीजिए। तो क्या होगा, sine square theta plus cos square theta equal to हो जाता है वन, होता है कि नहीं होता है मेरे भाई? बिल्कुल होता है सर। तो साइन स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर को उधर भेज दो, क्या हो जाएगा one minus cos square theta हो गया। सर कॉस स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर को उधर भेज दो, क्या हो जाएगा one minus sine square theta हो गया। बस एक फॉर्मूला से दोनों फॉर्मूला याद हो गया, मतलब एक फॉर्मूला याद करोगे तीन फॉर्मूला याद हो जाएगा आपका, समझ रहे हो। उसी पर cosec square theta minus cot square theta होता है one, cosec square theta minus cot square theta होता है वन। अच्छा कॉसेक स्क्वायर थीटा क्या होगा सर, फिर कॉसेक स्क्वायर थीटा कॉट को उधर भेज दो तो one plus cot square theta. Sir cot square theta क्या हो जाएगा, इधर देखो माइनस है ना, तो इसको उधर भेजो, यानी cosec square theta minus one हो जाएगा, समझ गए, कितना आसान है। उसी प्रकार टेन और सेक का Sec square theta minus tan square theta क्या हो जाएगा, वन। तो सेक स्क्वायर थीटा पर क्या हो जाएगा, one plus tan square theta. अरे भाई उधर भेज दो इसको, वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। और टेन स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा, माइनस माइनस इसको उधर ले जाओ और एक को इधर ले आओ, तो sec square theta minus one हो जाएगा। सिंपल सा एक तीन फॉर्मूला याद करो, नौ फॉर्मूला याद हो जाएगा, समझ रहे हो, और क्या चाहिए भाई। चलो अब दोस्तों और हम लोग का फॉर्मूला देखते हैं। दोस्तों आप लोग बता दूं छह चैप्टर्स में वैसे कोई खास फॉर्मूला नहीं है, उसमें प्रमेय है तो उसका एक अलग से वीडियो आएगा छह चैप्टर का, उसको देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक छह नंबर का सवाल आएगा और दो एक, एक नंबर का तो बहुत सारा आएगा, दो नंबर का भी आएगा, तो उसको देखना जरूर, ठीक है। तो दोस्तों अब हम लोग गाड़ी चैप्टर नंबर सेवन पे इंटर कर चुकी है, तो जल्दी से कृपया करके आप लोग पधार रहे हैं, नहीं तो आप लोग गाड़ी छूट सकती है। तो गाड़ी में बैठे रहे आराम से, आप लोग गाड़ी का मजा दिया जाएगा, यानी कि आप लोग को सारा फॉर्मूला पता दिया जाएगा, ठीक है। तो देखो क्या है, पहला है दोस्तों ए मतलब दूरी सूत्र। दूरी सूत्र यानी दो बिंदु का बीच का दूरी होता है, ए और बी दो बिंदु है, उसके बीच का दूरी ए बी हमको निकालना है। ए का बिंदु दिया है एक्स वन कॉमा, दोस्तों सुन लो, कोई भी निर्देशांक, कोई भी निर्देशांक क्या होता है सर, निर्देशांक से आपको किसी बिंदु को डिनोट किया जाता है। जैसे इस बिंदु का निर्देशांक क्या है, x one comma y one. तो याद रखना कोई जो निर्देशांक होता है ना वो एक्स कॉमा वाई के रूप में होता है। सबसे पहले एक्स वाला होता है, उसके बाद वाई वाला कंडीशन होता है, ठीक है, वाई वाला होता है। तो दूरी सूत्र क्या हो जाएगा, ये हो गया इसका निर्देशांक एक्स वन वाई वन, इसका हो गया एक्स टू वाई टू, तो इसके बीच का दूरी क्या हो जाएगा, under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, इसको याद रखना है। या फिर कहीं कहीं ऐसे भी लिखते हैं कि x one minus x two का whole square plus y two minus y one minus y two का होल स्क्वायर, वो भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सही है। तो बिल्कुल समझ गए। आगे देखो, अब दोस्तों कभी कभी बोलता है ना कि मूल बिंदु से दूरी ज्ञात कीजिए, तो मूल बिंदु से किसी भी बिंदु का दूरी निकालते हैं। मान लो यहाँ पर बिंदु है पाँच कॉमा चार, हम बोलते हैं इसका मूल बिंदु से दूरी ज्ञात करो, तो मूल बिंदु से दूरी क्या होता है, अंडर रूट एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर। बहुत फेमस फॉर्मूला ये देख लो, डायरेक्ट कुछ नहीं करना पड़ेगा, सीधा क्या करना, सीधा करना। देखो इस बिंदु से बोला है तो क्या करना, सीधा पाँच का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर कैलकुलेट करके निकाल देना, आंसर आ जाएगा, बस इतना सा है। अब दोस्तों विभाजन फॉर्मूला होता है, होता है ना क्या, देखो बिंदु एक पी है जो बिंदुओं A x x one y one और बिंदुओं B x two y two को एम वन अनुपात एम टू में विभाजित करता है, तो उसका निर्देशांक क्या होगा। देखो यहाँ पर फिगर देख लो आप लोग ध्यान से, यहाँ पर देखो फिगर दिख रहा है, क्या है, बिंदु है यहाँ पर ए और बी, इसके बीच में कोई मतलब कहीं पर भी पी कोई बिंदु है जो ए बी को बांट रहा है। देखो पी उसके बीच में आ गया ना, कबाब में हड्डी आ गया, ठीक है, आप दोनों बहुत प्यार करते हैं एक दूसरे से, उसके बीच में कोई आ जाता है, तो उसी प्रकार ए और बी के बीच में पी आ गया, ठीक है। और पी क्या कर रहा है, इसको एम वन और इसको एम टू, मतलब इधर एम वन भाग है, इधर M two. Sir M one M two क्या है, कुछ भी हो सकता है। मान लो इधर तीन भाग है, इधर चार भाग है, मान लेते हैं इधर दो भाग है, इधर भी दो भाग है, मतलब आधा आधा भाग है ना। मान लेते हैं दो भाग दो मतलब कि आधा भाग इधर है, आधा भाग इधर है, समझ गए। तो इस प्रकार से एक भाग एक भाग मतलब हो जाएगा। तो क्या होता है दोस्तों याद रखना, P का निर्देशांक होता है, हम लोग का फॉर्मूला होता है m one x two plus m two x one by m one plus m two और m one y two plus y m two y one plus m one plus m two. क्यों? क्योंकि ये एक्स का निर्देशांक हो गया, ये वाई का निर्देशांक हो गया, दोनों लिखना होता है, समझ गए ना।
चलो बहुत बढ़िया। अगला सवाल देखो क्या है, ये फॉर्मूला याद रखना डायरेक्ट दोस्तों आप लोग इस फॉर्मूला से क्वेश्चन पूछता है, क्या इससे पूछेगा, आप लोगों को दे देगा, बोलेगा दो बिंदु का निर्देशांक दिया हुआ है इसका और इसका, ठीक है, अनुपात दिया हुआ है, आप बीच का बिंदु निकाल लीजिए। या फिर कभी ऐसा बोलेगा कि आपको एक बिंदु दिया है और बीच का विभाजन बिंदु दिया, विभाजन बिंदु विभाजन बिंदु दिया है, अनुपात दिया है, तो दूसरा बिंदु निकालिए, ठीक है। ये सब कराएंगे और कराए भी आगे तो देख लेना उसको। अब दोस्तों एक होता है दो बिंदु है उसके बीच में कोई बिंदु P है, अब मध्य बिंदु हमको निकालना है। मध्य बिंदु मतलब बीचों बीच है, P जो है ना बीचों बीच आके खड़ा हो गया, भाई हम हटेंगे नहीं, भले हमको मध्य बिंदु का फॉर्मूला दो, तो तब मध्य बिंदु हो जाएगा। मध्य बिंदु का निर्देशांक होता है x one plus x two by two comma y one plus y two by two, जो कि जगत प्रतिष्ठित फॉर्मूला है, याद रख लेना, ठीक है। हो गया ये। अब देखेंगे आठ नंबर, सॉरी इसमें और एक है seven point three. Seven point three में दोस्तों आप लोगों को त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना होता है, तो याद रखना त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालोगे, जब आपको तीनों शीर्ष दिया है ए बी सी, तीनों शीर्ष का निर्देशांक क्या है, एक का एक्स वन वन, दूसरा का एक्स टू वाई टू, तीसरा का एक्स थ्री वाई थ्री। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है दोस्तों याद रखना one by two into x one plus y two, x one into y two minus y three plus x two into y three minus y one और plus x three into y one minus y two. कैसे याद करेंगे सर इसको, तो ऐसे याद रखना, ट्रिक से याद रखना। कैसे याद करेंगे सर बता दीजिए ट्रिक हमको। देखो ट्रिक वन बाई टू हो गया, यहाँ पर जो बाहर में होता है ना दोस्त हमेशा एक्स वन एक्स टू और एक्स थ्री होगा, तो इतना यहाँ तो याद रह जाएगा x one x two x three, और अंदर में क्या होगा हमेशा y one y two y three, ठीक है। तो कैसे करेंगे देखो यहाँ एक्स वन है तो वन के बाद क्या आएगा टू, उसके बाद थ्री, तो कर देंगे y two minus y three, फिर एक्स वन हो गया तो एक्स टू हो जाएगा यहाँ पर, तो एक्स टू बाद क्या आ जाएगा थ्री, और थ्री का तो फोर तो है नहीं, तो फिर से वन आ जाएगा, तो y three minus y one, समझ गए। उसके बाद वाई एक्स टू के बाद एक्स टू बाद क्या है एक्स थ्री, तो एक्स थ्री हो गया, एक्स थ्री के बाद क्या आएगा वाई में वाई वन, क्योंकि एक्स वाई फोर तो नहीं है ना, तो y one minus y two, ये सिंपल सा फॉर्मूला हो गया। चलो आगे देखते हैं आठ नंबर चैप्टर त्रिकोणमिति से, काफी फेमस चैप्टर है। त्रिकोणमिति जब भी लगेगा तो समकोण त्रिभुज में ही लगेगा, उसमें से एक कर्ण होता है जो सबसे बड़ी भुजा होती है, एक लंब होता है, एक आधार होता है। लंब और आधार अपने चॉइस के अनुसार डिसाइड हो सकता है, हमको जिस कोण का जरूरत पड़ता है उसके अनुसार लंब और आधार इतना बेवफा है हर बार बदल जाता है। मतलब सर, मतलब समझ लो, समझ लो मेरे मतलब, ये अगर थीटा है, ये अगर थीटा हम इसको ले रहे हैं, ठीक है, तो ये वाला हो जाएगा आधार, ये वाला हो जाएगा लंब। अगर सर इसको हम थीटा ले रहे हैं तो, तो हो जाएगा क्या, अगर इसको थीटा ले रहे हैं तो ये हो जाएगा आधार, ये हो जाएगा लंब। और कर्ण बाबू एक जगह पे खड़ा रहेगा, कर्ण बोलेगा नहीं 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 नहीं, हम सबसे ताकतवर, हमको कोई हिला नहीं सकता। सच में कर्ण सबसे ताकतवर था, सबसे बड़ा दानवीर कर्ण था। तो क्या है मामलों का ये फॉर्मूला होता है, साइन थीटा इक्वल पी बाई एच, तो कॉसेक थीटा उसका उल्टा होता है तो एच बाई पी हो जाएगा। Cos theta B by H होता है तो सेक थीटा उसका उल्टा होता है, एच बाई बी हो जाएगा। Tan theta P by B तो कॉट थीटा उसका उल्टा हो जाएगा बी बाई पी, समझ गए। साइन थीटा होता है one by cosec theta, cos theta होता है वन बाई सेक थीटा और टेन थीटा होता है वन बाई कॉट थीटा, ठीक है। और एक फॉर्मूला यहाँ पर याद रख लेना कि टेन थीटा का और एक फॉर्मूला होता है, टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा अब बट्टा में कॉस थीटा, हाँ इसको भी याद रख लो, कई बार जरूरत पड़ता है ये भी, ठीक है। सेम इसका उल्टा कॉट थीटा क्या हो जाएगा, कॉट थीटा का उल्टा हो जाएगा cos theta minus cos theta by sine theta, याद रखना।
दोस्तों कुछ वैल्यूज है, इसको याद रख लेना आप लोग, ठीक है। कैसे तीन को याद रखोगे बाकी तीन याद हो जाएगा। जैसे साइन ए, साइन कितना डिग्री, जीरो डिग्री का जीरो हो जाएगा, साइन तीस डिग्री का वन बाई टू हो जाएगा, साइन फोर्टी फाइव डिग्री एक बाई टू हो जाएगा, sine sixty root three by two हो जाएगा, साइन नाइन्टी वन हो जाएगा। दोस्तों बहुत सारे इसमें ट्रिक बोलते हैं, तो मैं ट्रिक के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन आप एक बार याद कर लोगे ना जिंदगी भर नहीं भूलोगे, बस रिलेट करके, ठीक है। तो देखो कैसे करोगे, साइन जीरो जीरो हो गया, sine thirty one by two हो गया, बस दो चार पढ़ना याद हो जाएगा। कॉस का पढ़ लेना, कॉस थर्टी जीरो वन हो जाएगा, cos thirty root three by two होगा, cos forty five one by two होगा, cos sixty one by two होगा, कॉस नाइन्टी जीरो होगा। बस बस दो याद कर लो। अब दोनों को डिवाइड कर दो तो टेन का निकल जाएगा, जीरो बटा वन जीरो टेन थीटा हो गया। इसको डिवाइड करोगे दो दो कट जाएगा, वन बाई रूट थ्री बचेगा, तो tan thirty one by root three हो गया। इसको डिवाइड जब करोगे दोस्तों, जब इसको डिवाइड करोगे तो रूट टू रूट टू कट जाएगा, वन बचेगा तो वन आपका होगा फोर्टी फाइव डिग्री। इसको डिवाइड करोगे तो टू टू कट जाएगा, सिर्फ रूट थ्री बचेगा, रूट थ्री हो गया। अब इसको डिवाइड करोगे तो वन पहले या जीरो नीचे ही परिभाषित हो जाएगा। सिंपल सा है, ये फॉर्मूला याद हो गया। अब साइन थीटा है तो कॉसेक थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, वन बाई साइन थीटा, तो एक से डिवाइड कर दो, एक बटा जीरो, एक बटा जीरो करोगे दोस्तों तो अपरिभाषित हो जाएगा, समझ गया ना। नेक्स्ट क्या है, एक बटा दो, तो साइन थीटा क्या हो जाएगा, कॉस थीटा क्या होगा, one by sine theta, one by sine theta यानी वन बाई वन बाई टू, तो वन बाई टू ऊपर चलेगा तो यहाँ टू हो जाएगा, तो कॉसेक थर्टी टू हो जाएगा। तो बस इस प्रकार से ये सारा फॉर्मूला याद कर लेना। एग्जाम में दोस्तों डायरेक्ट कई बार वैल्यू भी पूछ देता है कि टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू बताओ, कॉसेक थर्टी डिग्री का वैल्यू बताओ, साइन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू बताओ, कुछ भी पूछ सकता है। चलो अगला सवाल देखते हैं हम लोग, सॉरी अगला फॉर्मूला है sine ninety minus theta, sine ninety minus A है, आप थीटा भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। साइन नाइन्टी माइनस ए के कॉस ए है तो cos ninety minus A sine A हो जाएगा, टेन नाइन्टी माइनस ए है इक्वल कॉट ए है तो cot ninety minus A tan A हो जाएगा, और sec ninety minus A cosec A है तो cosec ninety minus A sec A हो जाएगा। ये तीनों फॉर्मूला, चारों तीनों फॉर्मूला अच्छे से याद रखना। नेक्स्ट देखो क्या है हम लोग का चैप्टर थर्टीन नंबर क्या बोला है कि घन का पार्श्व पृष्ठतल होता है फोर ए स्क्वायर, घन का कुल पृष्ठतल होता है सिक्स ए स्क्वायर, घनाभ का पार्श्व पृष्ठतल होता है two into L plus B into H, घनाभ का कुल होता है two into L B plus B H plus H L, अर्धगोले का हो जाता है टू पाई आर स्क्वायर, अर्धगोले का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल हो जाएगा थ्री पाई आर स्क्वायर, और अर्धगोले का गोले का पृष्ठफल हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. यहाँ सारा क्षेत्रफल है। अब हम लोग देखेंगे बेलन। देखो बेलन, ये वाला बेलन है, ड्रम देखो ना, ड्रम बेलन है, ठीक है। जो मम्मी का बेलना से मार खाती है वो भी ये क्या है, एक बेलन ही है। बेलन का वक्र पृष्ठतल क्या होता है, टू पाई आर एच, ठीक है। तो बेलन का कुल पृष्ठतल क्या हो जाएगा, two pi R into R plus H. कैसे होगा सर, क्योंकि देखो टू पाई आर एच तो इसका वक्र हो गया चारों तरफ का, ये साइड साइड का, और कुल क्या होगा, इधर का स्क्वायर और इधर का स्क्वायर, मतलब के को pi r square, two pi r square, क्योंकि इधर भी एक वृत्त है, इधर भी एक वृत्त है ना, तो two pi r square two common ले लोगे यहाँ पर, ठीक है, पाई भी कॉमन है, आर भी कॉमन है, तो आर प्लस एच आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर, two pi R into R plus H, समझ गया। शंकु का वक्र पृष्ठतल होता है पाई आर एल, और छिन्ना क्या होता है pi R one plus R two into L, और एल बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, L square equal H square plus R square, इसलिए एल बराबर होगा under root H square plus R square, ठीक है। ये हो गया शंकु जो टोपी आप लोग पहनते हैं बर्थडे वर्डे में, ये हो गया तिर्यक ऊंचाई, ये हो गया एच, ये हो गया आर.
शंकु का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है pi R into R plus L, समझ गए। और एक शंकु का आयतन भी होता है, आप लोग आगे बता रहे हैं। देखो आयतन, अब चलो आयतन देखते हैं। घन का आयतन ए क्यू, घनाभ का आयतन एल बी एच, गोले का आयतन two by three pi R cube, गोले का आयतन four by three pi R cube, बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर एच, शंकु का आयतन one by three pi R square H. हो गया। चलो अब छिन्न हम पहले ही बता चुके हैं। अब दोस्तों अंतिम चैप्टर है आप लोग जो चौदह चैप्टर है ये बहुत महत्वपूर्ण है। एक सवाल पांच नंबर का फिक्स है और ऑब्जेक्टिव भी सवाल इससे रहेगा। तो क्या देखो माध्य निकालना आएगा, कोई भी विधि से आप निकाल सकते हो, अगर कोई विधि नहीं का नाम नहीं लेगा, जितना पॉसिबल है कोई विधि का नाम नहीं लेगा। विधि का नाम ले लीजिए तो उस विधि का नाम, विधि कोई लड़की का नाम नहीं दोस्त, विधि मतलब नियम। तो एक होता है प्रत्यक्ष माध्य विधि, एक होता है कल्पित माध्य विधि, एक होता है पग विचलन विधि, ठीक है। तीन हो गया आपका। तो ये हो गया एक्स बार, प्रत्यक्ष माध्य विधि X bar equal to sigma F I X I, sigma F I X I by sigma F I, ठीक है। वही कल्पित माध्य विधि वाला क्या हो जाएगा, A plus sigma F I D I by sigma F I, और पग विचलन विधि का हो जाएगा ए सिग्मा एक्स का bar equal A plus sigma F I Y by sigma F I by into H. ये चीज हो जाता है दोस्तों। आ, इसमें से आपको ज़्यादा संभावना है कि आपको डायरेक्ट माध्य निकालने दे दे, तो आपको कोई भी फॉर्मूला बनाओ वो हो जाएगा, ठीक है। और इस चैप्टर में एक फॉर्म वीडियो बना दूंगा, उसको देख लेना, सारा क्वेश्चन बन जाएगा भैया। पांच नंबर का तो छोड़ना ही नहीं है, बहुत आसान है। उसके बाद दोस्तों बहुलक भी होता है, बहुलक तो और भी आसान है, याद रखना फॉर्मूला, इसको निकालना और आसान होता है, ठीक है। L plus F one minus F zero by two F one minus F zero minus F two into H, E formula हो गया। और माध्यक का फॉर्मूला था N by two minus C F in L plus N by two minus C F by F into H, ये हो गया माध्यक का फॉर्मूला, समझ गए हो, बहुत बढ़िया। तो ये था दोस्तों आप लोगों का मैथ का सारा फॉर्मूला जो कि एक वीडियो में समाप्त होता है। वीडियो अगर अच्छा लगा जरा भी तो अपने दोस्तों में प्लीज सभी को शेयर कर दे ताकि सभी को इससे एक वीडियो से रिवीजन कर पाए और अपने एग्जाम में धाकर मचा पाए। वीडियोस आ रहा है देखिए और तबाही मत दोस्तों। Love you all, thank you, love you, इतना ही। फिर नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे, तो जय हिंद, वंदे मातरम।